ये CCTV फुटेज चलाते हुए कई मीडिया आउटलेट्स ने दावा किया कि वीडियो में दिख रहा ये आदमी उमेश पाल हत्यकांड का आरोपी गुड्डू मुसलिम है बता दे की साल 2005 में उत्रप्रदेश में बस्वा के पूर्व विधायक राजुपाल की हत्या कर दी गई थी और वकील उमेश पाल उसके एक प्रमोंगवा थे लेकिन प्रयाग राज में उमेश पाल के घर के बहार ही उनकी हत्या कर दी गई कथे तोर पर इस हत्या की शाजिस रचने वाले बृत गैंग्स्टर अतिक एहमत का सहयोगी गुड़ो मुस्लिम इसमें शामिल था और फिलहाल वो फरार है ऐसे में आज तक ने ये CCTV फुटेज चलाते हुए दावा किया कि ये गैंग्स्टर गुड़ो मुस्लिम का लेटस्ट वीडियो है बहराल ये वीडियो अप मीडिया संगठर ने डिलीट कर दिया है लेकिन इसका स्क्रीन शॉट आप स्क्रीन पर देख सकते है नव भारत टाइम्स ने भी ये फुटेज गुड़ो मुस्लिम की बताते हुए चलाई वही कई मीडिया संगठर ने ये फुटेज इसी दावे के साथ चलाई थी जिसमें ABP News, ABP GANGA, News18, NDTV India, पंजाब केसरी UP UK, जिर दिल्ली NCR हर्याना, News Outlook, भारत 24, TV9 भारत वर्ष, News18 उतरप्रदेश और News Nation शामिल है हाला कि बाद में इन मीडिया आउटलेट्स ने अपने पोस्ट डिलेट कर दिये थे हाला कि इस वीडियो में सफेद शर्ट पहने इस व्यक्ति ने खुद सामने आकर इस वीडियो की हकिकत बताई है इंडिया टीवी के पत्रकार अंकित मिश्रा ने ये एक वीडियो क्लिप ट्वीट की इसमें हामिद ने कहा मैं नवाज पढ़ने आया था नवाज पढ़के वजू बनाके मसीद अंदर भुषते हम लोग वीडियो है वही वीडियो है तो क्या बहर लो रहा है गुद्डू मुसली मैं बोलकर अब इसके ओपर क्या प्रतिक्या देंगे वीडियो आपका है हाँ वीडियो मेरा है मेरा नाम हमीद है दे टाइमस ओफ इंडिया के भूनेशवर ब्यूरो के चीफ और जॉर्नलिस्ट अशोक प्रधान ने ये वीडियो ट्वीट किया जिसमें हामिद नाम का ये शक्स वाइरल वीडियो के बारे में ये कहता है वहीं हामिद की तस्वीर को गुड़ो मुसलिम की तस्वीर से कमपेर करने पर भी दोनों के बीच का अंतर साफ दिखाई देता है यानि मीडिया चैनल्स ने CCTV फुटेज चलाते हुए जूठा दावा चलाया कि ये व्यक्ति गैंक्स्टर गुड़ो मुसलिम है जबकि क्लिप में ओरिशा के बारगट जिले के सोहिला का रहने वाला शेक हामिद महुम्मद है